नमस्कार दोस्तों, हमारे youtube चैनल में आपका स्वागत है। आज का वीडियो एक बहुत ही रोचक topic पर है। हाल ही में Twitter india ने एक BBC documentary पर पोस्ट को हटा दिया था, जो कि PM Modi के बारे में था। आज हम बात करेंगे कि Twitter ने इस पोस्ट को क्यों हटाया था, इन पोस्टों को क्यों हटाया था और इससे जुड़े ताज़ा विकल्प क्या हैं। साथ ही साथ ही हम बताएंगे कि Elon Musk ने इस पर क्या कहा है, जो कि आपको थोड़ा हैरान कर सकता है। BBC documentary India the Modi question के प्रसारित होने के तुरंत बाद भारत सरकार ने इस पोस्ट, इस, इस सीरीज़ पर बैन लगा दिया था भारत में। यही नहीं, Twitter जैसे Twitter जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से इस documentary को हटा दिया था। Twitter के अरबपति मालिक Elon Musk ने कहा है कि इस बात से वे पूरी तरह से अनजान हैं कि आखिर Twitter ने PM Modi पर बनी BBC documentary के लिंक्स को क्यों हटाए थे। उन्होंने यह भी कहा है कि भारत में सोशल मीडिया को लेकर कुछ नियम काफ़ी सख्त हैं और वे कुछ गलत करके जेल नहीं जाना पसंद करेंगे, ऐसा Elon Musk ने कहा। आपको बता दें कि इस साल की शुरुआत में BBC ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर एक documentary जारी की थी। दो एपिसोड वाली BBC documentary India the Modi question नाम के documentary के प्रसारित होने के तुरंत बाद भारत सरकार ने इस पर बैन लगा दिया था। यही नहीं, Twitter जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से इससे जुड़े सभी लिंकों को भी हटा दिया गया था। इसका पहला एपिसोड 17 जनवरी को और दूसरा एपिसोड 24 जनवरी को ब्रिटेन में प्रसारित हुआ था। documentary में नरेंद्र मोदी के मुख्यमंत्री रहते हुए गुजरात में साल 2002 में हुई हिंसा में करीब 2000 लोगों की मौत पर सवाल उठाए गए थे। सरकार की सलाहकार कंचन गुप्ता ने कहा है, कहा था कि सरकार ने Twitter को documentary के वीडियो से जुड़े 50 से अधिक ट्वीट्स ब्लॉक करने के आदेश जारी किए थे। Elon Musk ने कहा है कि उन्हें इस मामले की कोई जानकारी नहीं है। हालांकि BBC ने भारत में डॉक्यूमेंट्रीज का प्रसारण नहीं किया था, लेकिन वीडियोस को कुछ youtube चैनलों पर अपलोड किया गया था। अब इस पूरे मामले पर Elon Musk ने प्रतिक्रिया दी है। जब मस्क से पूछा गया कि Twitter ने भारत सरकार के इशारे पर कुछ कंटेंट हटाए थे क्या, इसको लेकर Twitter इसको लेकर Twitter स्पेस पर BBC ब्रॉडकास्ट लाइव के साथ इंटरव्यू में मस्क ने कहा, मैं इस विशेष स्थिति से अवगत नहीं हूँ। मैं नहीं जानता कि उन कंटेंट के साथ असल में क्या हुआ था। उन्होंने कहा, सोशल मीडिया पर क्या दिख रहा दिख सकता है, इसको लेकर भारत में नियम काफ़ी सख्त हैं। और उन्होंने कहा, हम देश के कानूनों से परे नहीं जा सकते हैं। Elon Musk ने कहा, अगर हमारे पास यह विकल्प है कि या तो हमारे लोग जेल जाएं या हम कानूनों का पालन करें, तो Elon Musk जी ने कहा कि वो कानून को पालन करना ज़्यादा पसंद करेंगे, जेल जाना।